आलो ग्याइज टो देखिए इस इस डày की वीडियो ओन युन अलिंफ्टिक डेनेज ओव डैंच के 8 पॉयंट था हमारा इस डिंफेटिक डेνेज ओव मेंबरी ऌसे दाखिलेंट के लिंफेटिक डेनेज की फर्स् वीडियो में हमने आपको बताता sitting lymphatic drainage को पढ़ते है two points के अंदर lymph nodes and lymphatic vessels तो first video of lymphatic drainage में हमने क्या बताया था एक तो पूरा बताया था सारी की सारी lymph nodes और एक बताया था हमने आपको bergs level bergs level of axillary lymph nodes और हमने आपको बोला था कि जितने भी bergs level के lymph nodes है इनको हम आपको पूरा का पूरा explain करेंगे कि हमने ये सारा का सारा किस region पर लिका है किस basis पर लिका है हमने बोला था कि ये कुछ ये कोई भी चीज रटने की नहीं है तो रेकिए this is the second video of lymphatic drainage of memory gland और इसमें बताएंगे हम आपके diagram जिसे की bergs level की सारे की सारी nodes को हम clear करेंगे तो रेकिए diagram बहुत simple सा है सबसे पहले हम यहां बनाएंगे आपके सामने this is axillary vein ओके ये हो गई vein तो कि देखिए lymph nodes से किस से related होती है veins से ओके this is brachial vein this is cephalic vein और यहां पर ये क्या होगी this is basilic vein ओके और देखिए हमने जब आपको bergs level बताया था तो AJ landmark क्या यूज करते हैं पैक्टोरेलिस माइनर मसल तो वही यहां पर हम पैक्टोरेलिस माइनर बनाएंगे तो देखिए यह क्या है this is corakoid process corakoid process से attach होती है corakoid process of scapula और इस से attach होगी हमारी this is पैक्टोरेलिस माइनर मसल ओके तो यह क्या है दिस इज कोरेकोईट प्रोसेस अपिसकेपुला ये कौन सी मसल है दिस इज पेक्टोरेलिस माइडर ओके अब आते हैं लिम्फ नोट्स पे कि हमें सुरी हम दो वेंस बनाना भूल गए इक होती लैटरल पेक्टुरल वें एक होती है सबसकेपलर वेंगे तो वेंस अब आते हैं लिम्फ नोोट्स पे टोःकि यह बल्क सलेवल की सारेकी सारी यिम्फ नोट्स को नहरीड दो करते हैं तो यहं पर यी इहrouब क्या होगी दिस इज इपेकल में नोट्स यहाँ पर कर दिया है अब आता है इनकी naming पे तो देखिए यह वाले lymph nodes है इनका नाम है this is the apical group this is the apical group और basically यह apical group कौन सी वेन से related होता है this is related to axillary vane यह होता है axillary vane से यह क्या है this is anterior या pectoral group this is anti anterior या pectoral और this is related to lateral या फिर इसी का दूसरा नाम है long thoracic vane and this is यह क्या है this is posterior या फिर इसे ही बोलता है सबस्केपुलर ग्रूप और basically इसे क्या बोलता है this is यह मतलब posterior या सबस्केपुलर ग्रूप यह कौन सी वेन से related होगा this is related to sub scapular vane this is यह कौन सा ग्रूप है this is lateral group lateral group of axillary lymph nodes तो group को मैं जिया लिक रहा हूँ यह related होता है यह हमारी axillary veins है और this is central group और basically यह कहाँ present होता है यह present होता है in axilla in axillary fate तो in axillary यह हमारी angular के अंदर जो fat present होती वहाँ पर related होता है तो देखिए हमने आपको यहां बताया था देखिए burks को बाद में देखेंगे पहले देखते हैं हमने बताया थी axillary lymph nodes कितनी बताया थी 5 anterior posterior lateral तो देखिए this is anterior posterior और यह हो गई हमारी lateral उसके बाद central and apical तो यह central हो गई and then यह apical हो गई तो हमने सारी lymph nodes को यहां diagramatically समझा दिया अब देखिए इन्ही lymph nodes को देखते हैं तो हम बर्क्स classification के अनुशार बर्क्स level के अनुशार मादला बर्क्स level के according तो देखिए this is the pectoralis minor इस पूरे diagram की हम anatomical position देखे हैं तो basically this is lateral side देखिए ना lateral pectoral lymph node है तो यह lateral side होगी this is medial side medial side क्यों देखिए pectoralis minor basically कहां आती है यहाँ पर करिस्टर्णम होगी ना यहाँ पर करिस्टर्णम होगी this is superior and this is inferior और basically यह क्या है this is the anterior view यह हमारा anterior view है क्योंकि देखिए ना pectoralis minor basically यह chest पर होती है तो anterior view होगा ओके तो देखिए यह हमने पूरे anatomical बता दी अब देखिए basically जो pectoralis minor के ऊपर lymph nodes है वह कहां होगी upper border और कहां पे होगी यह होगी a upper border पर होगी ना upper border पे होगी और कहां होगी ?mudial side होगी pecctoralis minor के जो श्रीकलिय मैंद्ब्छ्ट पे होगी गाहां होगी एक तो इस muscle के upper border पे होगी और medial side होगी देखे ना medial side तो है और जो lymph nodes muscle के नीचे होगी basically कहा होगी वो होगी lateral side और इसके lower border पर मतलब हमने new बोला है इस muscle के नीचे वाले lymph nodes this is first group muscle के just नीचे इस muscle के deep में जो percent है वो होगा second group और इस muscle के जो ओपर है वो होगा third group यह है तीन बर्क्स लेबल तो देखिए वही है first level क्या है lateral to lower border of pectoralis minor देखिए ना lateral to lower border of pectoralis minor तो देखिए यह pectoralis minor है यह muscle वही तो है this is the lower border और उसके नीचे के जितनी भी lymph nodes है उनको बोलते हैं हम level first first level of berks second क्या है deep to pectoralis minor तो इसके जस्त नीचे प्रेजेंट होती है उन्हें क्या बोलते है level second of berks level and the third क्या होगी medial to upper border of pectoralis minor तो देखिए इसके medial side होगी upper border होगी वो क्या होगी third level अब देखिए third level में हमने क्या लिखा था apical and infraclavicular तो apical बोल दीजिए या infraclavicular बोल दीजिए देखिए हम differentiate नहीं कर सकते कि apical lymph node से infraclavicular है इसलिए apical, infraclavicular बहुत सी जगह आपको दोनों की दोनों नाम एक मतलब slice में मिलेंगे या तो apical बोल दीजिए या बोल दीजिए infraclavicular एक ही बात है level first में थी ती तीन देखिए first में क्या है pectoral, subscapular, humeral humeral या फिर बोल दीजिए lateral humeral बोल दीजिए या बोल दीजिए lateral तो pectoral, subscapular and lateral तो देखिए वही है इसके lower border के नीचे कौन सी है this is pectoral this is subscapular and this is lateral ओके और देखिए central को basically हमने भी नीचे दिखा रखा है लेकिन basically bergs ने क्या बोला है bergs के according central कहा होती है इसके deeply present होती है किसके deep present होगी pectoralis minor के central basically कहा होगी deeply present मतलब bergs बात करें अगर आप bergs level की बात करेंगे तो आप central lymph nodes को बताएंगे pectoralis minor lymph node pectoralis minor muscle के नीचे and then एक है interpectoral जो कि हमने यहां show नहीं की है अब देखिए show क्यों नहीं की है common सी बात है क्योंकि यह कहां होती है pectoralis major and minor के बीच मतलब diagram में हम show नहीं कर सकते इसलिए show नहीं की है but interpectoral कहां आती है यह आती है level second के अंदर देखिए सारा का सारा explanation और हमने बताया था कि इन सारी lines को हम clear करेंगे तो हमने सारी lines clear कर दी है तो यह हो गया हमारा पूरा का पूरा diagram ओके इसके बाद देखिए यह पूरा का पूरा हो गया अब देखिए हमारे पढ़ना है lymphatic drainage की basically breast से के से आपको पता हो पूरा lymph का drainage पूरी body का lymph drainage दो vessels करती है दो ducts करती है okay ducts कोन सी एक होगी हमारी right lymphatic duct एक होती है left lymphatic duct okay दोनों ducts मिलके पूरा body का lymph collect करेगी और कहां पे डालती है जुगलर angle पर जुगलर angle पर पूरा का पूरा lymph डालती है तो basically यह पूरा lymph lymph collect होके finally जुगलर angle पर जाएगा जुगलर angle टक जाएगा तो basically यह वहां तक कैसे पहुंचता है तो इसके कोई direction होगी तो देखी direction भी यही है इन levels को पढ़ने का meaning यही है मतलब कि level first से lymph drainage drain होगा level second में level second से drain होगा level third में and then level third level third यह कहाँ पर drain करेगा यह drain करेगा हमारे जुगलर angle पर कहाँ पर drain करेगा जुगलर angle पर जुगलर angle क्या होता है जहाँ पर lymphatic ducts open होती है तो level third drain करेगा lymphatic duct में and lymphatic duct finally drain करेगी हमारे जुगलर angle पर तो इसी इन levels को पढ़ने का हमने यही meaning था हमने बताय था ना कि हम आपको इस बर्ग्स लेवल से पूरा का पूरा लिम्फेटिक ड्रेनेज बताएंगे मतलब क्या वही है लेवल फस्ट से से केंड में जाएंगा से कंड से थर्ड में जाएंगा मतलब कि जो भी level first के lymph nodes है यह सारा drain कहां करेगी इसमें करेगी यह सारी lymph nodes कहां drain करेगी इसमें करेगी थर्ड वाले में और थर्ड वाली सारी के सारे कहां drain करेगी जुगलर एंगल पर तो बताते हैं आपको पूरा का पूरा flow chart की basically हम यह flow chart जो कि lymphatic का flow होता है इसको कैसे बनाए तो lymphatic flow का diagram बनाएंगे मतलब chart wise बनाएंगे एक कि कैसे lymph का flow होता है direction बताएंगे एक chart में और वो chart बताएंगे आपको next video के अंदर sorry यार हम यह इनकी naming करना बूल गे थे तो देखिए basically यह क्या है यह है हमारी this is basilic vein यह है basilic vein यह कौन सी vein है this is cephalic vein this is cephalic vein और basically यह वाली कौन सी vein है this is brachial vein मतलब क्या मतलब हम इनको यहां बताने का मीनिग यह था कि इसमें क्या है आप इसी मतलब इसी diagram से आप इनको समझ जाएंगे कि कौन सी vein कहाँ drain करती है तो सबसे पहले बात करते है brachial vein की तो basically lies brachial vein कहाँ लाई करती है lies each side of brachial artery okay उसके बाद basically brachial artery की इस side लाई करती है और यह drain कहाँ करती है यह drain करेगी axillary vein के अंदर तो join axillary vein 8 lower border of teres major okay तो यह axillary vein को join करती है कहाँ पर position क्या है जहाँ पर teres major muscle का lower border होता है basilic vein इसके लिए भी हम एक line यह लिखेंगे वह यह की becomes मतलब basilic vein ही बनाती है axillary vein तो this is becomes the axillary vein यह axillary vein बनाएंगी कहाँ इसकी position क्या है वही lower border of teres major मतलब जहाँ पर lower border of teres major होता है उसके पहले क्या होगी उसके नीचे साइड होगी हमारी basilic vein और उसके उपर क्या होगी उसके उपर हो जाएगी वह axillary vein lower border of teres major उसके बाद देखिए एक line लिखेंगे है हम syphalic vein के लिए कि basically syphalic vein अपना blood drain करती है axillary vein के अंदर drain into axillary vein तो यह इनकी नेमिंग हो गए जो कि हम वीडियो के स्टाइटिंग में भूल गयता है